जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए, यहाँ पर अपन पढ़ रहे हैं नाटक से नाटक विधा से संबंधित क्वेश्चन आंसर, तो उसी को आगे और यहाँ पर पढ़ते हैं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है। आप सभी को hindi sahitya में अगर 3000 प्रश्न की पीडीएफ चाहिए हो, hindi sahitya के टॉप 3000 प्रश्न की पीडीएफ है, एक सौ निन्यानवे रुपये की ये पीडीएफ है। जिनके लिए भी <coughs> चाहिए हो संपर्क कर ले, नंबर स्क्रीन पर दिया गया है। तो आज के यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया, भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक बताना है। गौरक्ष विजय है, काली का मंगल है, सरस्वती मंगल है, विद्या सुंदर है। 302 में आप सभी लोग चयन करिएगा। भारतेंदु जी का नाटक बताना है, कौन सा नाटक भारतेंदु जी का माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 302 है और 302 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि विद्या सुंदर। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विद्या सुंदर जो है वह आप सभी का सही आंसर है। और अठारह सौ अड़सठ का नाटक है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है 303, जयशंकर प्रसाद का सर्वप्रथम नाटक बताना है। सज्जन है, राज्यश्री है, कामना है, विशाख है। 303 में आप सभी लोग चयन करिएगा, क्या होगा सही आंसर। लवली जी, कंचन जी बताइएगा, जयशंकर प्रसाद का सर्वप्रथम नाटक बताना है 303 में। तो विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा तीन में, यानी कि सज्जन होगा सही आंसर। 1910 का माना जाता है सज्जन। उसके बाद प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, अजातशत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना, स्कंदगुप्त, एक घूंट एकांकी है और चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये नाटक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, दूसरा दरवाजा किस विधा की रचना है? नाटक है, उपन्यास है, गीति नाट्य है, कहानी है। चार तीन सौ तीन सौ चार में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। तो 304 में आप सभी का सही आंसर है दूसरा दरवाजा किस विधा की रचना मानी जाती है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा 304 में विकल्प नंबर एक सही आंसर है, ये नाटक विधा की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है। इसके लेखक कौन माने जाते हैं पता है? इसके लेखक माने जाते हैं लक्ष्मी नारायण लाल। लक्ष्मी नारायण लाल अंधा कुआं, मादा कैक्टस, सुंदर रस, सूखा सरोवर, नाटक बहुरंगी, कर्फ्यू, अब्दुल्ला दीवाना, यक्ष प्रश्न इनके महत्वपूर्ण नाटक हैं। और यहाँ पर आपके लिए बताना है कि निम्नलिखित नाटकों को उनकी रचनाकारों के साथ सम्मिलित करना है।
चलिए सम्मिलित कर देते हैं। ये आपके यहाँ पर नाटक दिए गए हैं, यहाँ पर नाटककार दिए गए हैं और यहाँ पर आपके कूट दिए गए हैं। इन कूट की सहायता से आपको बताना है हानुस के रचनाकार कौन माने जाएंगे, तो हानुस के माने जाएंगे भीष्म साहनी। और दशरथ नंदन किनका माना जाता है, तो दशरथ नंदन माना जाता है जगदीश चंद्र माथुर जी का नाटक। पैरों तले की जमीन के कौन माने जाते हैं, तो बिल्कुल सही आंसर है पैरों तले की जमीन के मोहन राकेश हो जाएंगे और तिलचट्टा की मुद्रा राक्षस। इस प्रकार यहाँ पर सम्मिलित किए गए हैं। कूट में आपका बी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर बी सही आंसर है, यहाँ पर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, शंकर शेष द्वारा रचित नाटक नहीं है, नहीं बताने, कोर्ट मार्शल, एक और द्रोणाचार्य घरौंदा या फिर अरे मायावी सरोवर। प्रवीण जी, अनीता जी और हरविंदर जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, चयन करिएगा। शंकर शेष द्वारा रचित नाटक नहीं है, नहीं बताना है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कोर्ट मार्शल। कोर्ट मार्शल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अपन ने याद किया था ना कि स्वदेश के कोर्ट जाना है, कि स्वदेश के कोर्ट, तो स्वदेश से स्वदेश दीपक और कोर्ट से कोर्ट मार्शल। तो स्वदेश दीपक का माना जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे का ये जो है नाटक है स्वदेश दीपक जी का। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, निम्नांकित गीति नाट्यों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है। तीन सौ सात में क्या होगा सही आंसर, एक गीति नाट्य दिए गए हैं, प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम चयन करिएगा। चार विकल्प आपके <coughs> यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का कौन सा विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात है और साथ में आप सभी का सही आंसर है मत्स्य गंधा, अंधा युग, एक घंट विस्पाई और अग्निलीक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी जिन्होंने भी चयन किया, मत्स्य गंधा जो है उदय शंकर भट्ट जी का उन्नीस सौ सैंतीस इसका प्रकाशन है। अंधयुग धर्मवीर भारती का नाटक है, गीति नाट्य है उन्नीस सौ पचपन का, एक कंठ विस्पाई उन्नीस सौ तिरसठ, दुष्यंत कुमार और अग्निलीक उन्नीस सौ छिहत्तर ये है वो भारत भूषण अग्रवाल। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अनघ नाटक किस कवि ने लिखा है? अनघ बताने भारतेंदु हरिश्चंद्र ने या मैथिली शरण गुप्त ने, सुमित्रानंदन पंत ने या फिर रामकुमार वर्मा ने? हर्षिता जी और कमला जी, क्या होगा सही आंसर? क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ दिया गया है। अनघ नाटक के लेखक आप सभी के लिए चयन करना है, कौन माने जाते हैं, चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है।
और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा आठ में विकल्प नंबर बी यानी कि मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर दिया गया है कि कौन सा नाटक सुरेंद्र वर्मा का नहीं है। नौ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, एक दूनी एक, मादा कैक्टस, सेतुबंध या फिर कैद ए हयात। तीन सौ नौ में आप सभी लोग चयन करिएगा कौन सा नाटक सुरेंद्र वर्मा का नहीं है। नहीं में आप सभी का यहाँ पर मोनिका जी क्या होगा सही आंसर बताइए। सुरेंद्र वर्मा के नाटक अपन ने पढ़े हैं, मादा कैक्टस आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, ये नहीं माना जाता सुरेंद्र वर्मा का। इसके लेखक लक्ष्मी नारायण लाल है मादा कैक्टस के, जबकि सेतुबंध, एक दूनी एक, कैद हयात सुरेंद्र वर्मा के नाटक माने जाते हैं। विष्णु प्रभाकर के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार आपके लिए सही अनुक्रम बताना है। दस में दस का आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन करिएगा सभी लोग। विष्णु प्रभाकर के यहाँ पर नाटक दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर ए चयन करना है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है दस में विकल्प नंबर डी, डॉक्टर युगे युगे क्रांति, टूटते परिवेश और सत्ता की आर पार। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर उन्नीस सौ अंठावन और युगे युगे क्रांति उन्नीस सौ उनहत्तर, टूटते परिवेश उन्नीस सौ चौहत्तर, कुहासा किरण उन्नीस सौ पचहत्तर, डरे हुए लोग उन्नीस सौ अठहत्तर। ये जो सभी नाटक हैं ये नाटक हैं विष्णु प्रभाकर जी के। यहाँ पर नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार यहाँ पर भी सही अनुक्रम बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, ग्यारह में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर चयन करिएगा सभी लोग। महत्वपूर्ण नाटक यहाँ पर दिए गए हैं और इनका प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम चयन करना है। तो ग्यारह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी, डॉक्टर कर्फ्यू, कबीरा खड़ा बाजार में और कोर्ट मार्शल, बिल्कुल सही आंसर होगा। देखिएगा डॉक्टर कृति अब भी पढ़ापन ने उन्नीस सौ अंठावन इसका प्रकाशन है। कर्फ्यू का क्या माना जाता है उन्नीस सौ बहत्तर और कबीरा खड़ा बाजार में भीष्म साहनी की रचना है उन्नीस सौ इक्यासी इसका प्रकाशन है। कोर्ट मार्शल उन्नीस सौ इक्यानवे को स्वदेश दीपक जी की रचना मानी जाती है। तो बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर आपके लिए इन रचनाओं को सम्मिलित करना है। चलिए सम्मिलित कर देते हैं कि कौन सी रचना किसकी है। यहाँ पर आपके लिए कूट भी दिए गए हैं, इनकी सहायता से यहाँ पर बताना है। भारत दुर्दशा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो भारत दुर्दशा जो रचना है ये मानी जाती है किनकी? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की। मयंक मंजरी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो मयंक मंजरी के रचनाकार किशोरीलाल गोस्वामी माने जाते हैं।
रुक्मणी परिणय के रचनाकार कौन माने जाते हैं? विद्या उपाध्याय हरिऔध माने जाते हैं। सीता वनवास के रचनाकार माने जाते हैं ज्वाला प्रसाद मिश्र। कौन है? ज्वाला प्रसाद मिश्र। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है यहाँ पर उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, निम्नलिखित में से दो समानांतर कथा प्रसंगों पर चलने वाला शंकर शेष का नाटक कौन सा है? कोमल गंधार है, पोस्टर है, एक और द्रोणाचार्य है या फिर अरे मायावी सरोवर है। 313 में आप सभी के लिए चयन करना है। 313 में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? दो समानांतर कथा प्रसंगों पर चलने वाला शंकर शेष का नाटक कौन सा है? तो 313 में आप सभी का सही आंसर होगा। विशाल जी यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? आप सभी का बिल्कुल सही, एक और द्रोणाचार्य सी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। एक और द्रोणाचार्य आप सभी का सही आंसर होगा। कोमल गांधार, पोस्टर, अरे मायावी सरोवर, ये सभी जो है शंकर शेष के माने जाते हैं नाटक। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, प्रकाशन काल की दृष्टि से महिला नाटककारों के नाटकों का सही अनुक्रम बताना है। बताइएगा कौन सा अनुक्रम यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आप सभी का। यहाँ पर चौदहवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और चौदह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बी वाला आप सभी का सही आंसर है। बिना दीवारों का घर मन्नू भंडारी की रचना है ये 1965 की। और यहाँ पर ठहरा हुआ पानी उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर की रचना है। जो राम रचि राखा इसका जो प्रकाशन है 1981 माना जाता है। और नेपथ्य राग 2004 इसका प्रकाशन माना जाता है नेपथ्य राग का। इस प्रकार यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, एकांकियों को उनके एकांकीकारों के साथ सम्मिलित करना है। चलिए यहाँ पर महत्वपूर्ण एकांकियां दी गई हैं, सम्मिलित कर देते हैं कौन सी एकांकी किसकी है। तो देखिएगा यहाँ पर आपसे पूछा है जोंक एकांकी के रचनाकार कौन माने जाते हैं। तो देखिएगा जोंक ए एकांकी मानी जाती है किनकी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर ए वाला जो तीन है वैसे यहाँ जोंक उपेंद्रनाथ अश्क जी की है। शिवाजी का सच्चा स्वरूप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सेठ गोविंद दास माने जाते हैं। और प्रतिभा का विवाह इसके रचनाकार भुवनेश्वर हो जाएंगे और पृथ्वीराज की आंखें के रामकुमार वर्मा हो जाएंगे रचनाकार। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। भारतेंदु ने अपने किस नाटक को नाट्य रासक या लास्य रूपक कहा है? विशेष विस्मोस्दम को, नीलदेवी को, अंधे नगरी को, भारत दुर्दशा को। 316 में आप सभी लोग चयन करिएगा। 16 में आप सभी का एम एस वर्मा जी सही आंसर क्या होगा?
दीपक जी, भारतेंदु जी ने अपने किस नाटक को नाट्यरासक या लास्य रूपक कहा है? तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी सही आंसर है, यानी कि आप सभी का क्या है सही आंसर? डी। डी में भारत दुर्दशा आप सभी का सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, भारत दुर्दशा आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नाटक में जातिवाद की समस्या को उठाया गया है? बताइए। सत्रहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, नाटक बाल भगवान या जलता हुआ रथ, कोर्ट मार्शल या सबसे बड़ा सबसे उदास कविता। चयन करिएगा, किस नाटक में जातिवाद की समस्या को उठाया गया है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पर दिया गया है और सत्रह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कोर्ट मार्शल। स्वदेश दीपक की रचना है कोर्ट मार्शल, इसमें जातिवाद की समस्या को उठाया गया है। स्वदेश दीपक प्रगतिशील नाटककार माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका अठारहवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से रामेश्वर प्रेम का कौन सा नाटक बेन जॉनसन के नाटक बॉलपेनी एवं दी फॉक्स का हिंदी रूपांतर है? यहाँ पर आपके विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से बताना है, बताइएगा कौन सा सही आंसर होगा। चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। अठारहवां क्वेश्चन है और अठारह में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर जिन्होंने भी <coughs> लोमड़ बेस बी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। रामेश्वर प्रेम का अनुदित नाटक है लोमड़ बेस, बेन जॉनसन के नाटक वॉलपेनी वॉलपोनी तथा या दी फॉक्स का हिंदी रूपांतरण है। वह मूल रूप में अंग्रेजी में है। इनके अन्य नाटककार चारपाई, राजा नंगा है, कालपात्र, अज्ञात घर, अंतरंग कैंप और शस्त्र संतान इनके जो है अन्य नाटक माने जाते हैं। उन्नीस सौ यहाँ पर आपका तेरह उन्नीसवां क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस एकांकी में संयुक्त परिवार की समस्या को उठाया गया है? बताइए क्या होगा सही आंसर, चयन करना है सभी के लिए। सही आंसर चयन करिएगा। निम्नलिखित में से किस एकांकी में संयुक्त परिवार की समस्या को उठाया गया है? अधिकार का रक्षक, बहनें, सूखी डाली या फिर तौलिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सूखी डाली। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो है वह आपका सही आंसर है। इसमें संयुक्त परिवार की समस्या को उठाया गया। सूखी डाली जो है अश्क जी की रचना मानी जाती है। इसमें संयुक्त परिवार की समस्या को दर्शाया गया है कि एक बड़े परिवार में कैसे सभी को संतुष्ट करते हुए एवं एकता के सूत्र में बांध कर रखा गया है। कार्यक्रम की दृष्टि से इन नाटकों का सही अनुक्रम बता दीजिएगा, कौन सा नाटक आपका सही आंसर, कौन सा क्रम आपका सही आंसर होगा। मुकनत जी, जूही जी, साधना जी, नीलम जी, बताइए। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं, लाइक करते जाइएगा जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है।
लाइक अवश्य कर लेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 320 का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर है त्रिशंकु, आला अफसर, भूख आगे है और विषवंश आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है त्रिशंकु उन्नीस सौ तिहत्तर ब्रजमोहन साय की रचना है। आला अफसर उन्नीस सौ उन्यासी मुद्रा राक्षस की रचना है। भूख आग है उन्नीस सौ अंठानवे कृष्ण बलदेव वैद्य की रचना है। विषवंश उन्नीस सौ निन्यानवे की रचना है राकेश जैन, राजेश जैन जी की। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया इक्कीसवां क्वेश्चन है कि मुद्रा राक्षस के तिलचट्टा नाटक में तिलचट्टा प्रतीक है यौन कुंठाओं का, मानव मन की पाशविक प्रवृत्तियों का, अधिकारी वर्ग का स्वार्थ परता और क्रूरता का या समाजव्यापी संत्रास का। 321 में चयन करिएगा। मुद्रा राक्षस में तिलचट्टा नाटक में तिलचट्टा किसका प्रतीक है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है यौन कुंठाओं का। विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, यौन कुंठाओं आप सभी का सही आंसर है। डॉक्टर नामक कृति की विधा क्या है? बाईसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बाईस में आप सभी के लिए चयन करना है। डॉक्टर नामक कृति की विधा क्या है, चयन करिएगा। विष्णु प्रभाकर की रचना मानी जाती है ये किस विधा की रचना है ये चयन करना है आप सभी को। बाईसवां क्वेश्चन है और विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा एक, यानी कि नाटक है। नाटक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। नाटक विधा की रचना मानी जाती है डॉक्टर विष्णु प्रभाकर की रचना। इनकी अन्य नाटक विधा की रचनाएं हैं समाधि, युगे युगे क्रांति, टूटते परिवेश पूछी जाती हैं रचनाएं। एकलव्य नामक कृति के लेखक कौन हैं बताइए। एकलव्य नामक कृति के लेखक कौन माने जाते हैं? भगवती चरण वर्मा माने जाते हैं, रामकुमार वर्मा माने जाते हैं, नंद दुलारे वाजपेयी माने जाते हैं, इनमें से कोई नहीं माने जाते हैं। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, एकलव्य नामक कृति के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तेईसवां क्वेश्चन है और तेईस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा रामकुमार वर्मा। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है एकलव्य और रेशमी टाई, चारुमित्रा, बादल की मृत्यु, ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं पूछी जाती हैं रामकुमार वर्मा जी की। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, चौबीसवां क्वेश्चन है, चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति है? मुद्रा राक्षस की, बलराज पंडित, हबीब तनवीर या फिर नांगबोडस। चौबीस में आप सभी के लिए चयन करना है, चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति मानी जाती है बताइएगा, चयन करिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
और Jiya Yadav ji youth youth competition times की बुक है। चरणदास चोर किसकी नाट्य कृति है? तो हबीब तनवीर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। चरणदास चोर प्रसिद्ध नाट्य लेखक एवं रंगकर्मी हबीब तनवीर की नाट्य कृति मानी जाती है। पच्चीसवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देखिएगा कौन सा नाटक प्रसाद का नहीं है? जन्मेजय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी या सिंदूर की होली? बताइए, चयन करना है सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि कौन सा नाटक प्रसाद का नहीं है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सिंदूर की होली जो है ये नाटक लक्ष्मी नारायण मिश्र जी का नाटक माना जाता है। बिल्कुल सही आंसर है। छायावाद के प्रमुख चार स्तंभ, छायावाद के प्रमुख स्तंभ प्रसाद ने न केवल कामायनी नामक महाकाव्य लिखा वरन नाट्य साहित्य को गरिमा तथा उच्च स्तर प्रदान किया है। जयशंकर प्रसाद जी के नाटक हैं अजात शत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ और स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, एक घूंट, ये इनकी नाट्य रचनाएं मानी जाती है, एकांकी है। और जयशंकर प्रसाद के करुणालय का नाट्य रूपक नाट्य रूप क्या है? एकांकी है, प्रतीकात्मक नाटक, ऐतिहासिक नाटक, गीति नाट्य। क्वेश्चन नंबर 326 में आप सभी लोग चयन करेंगे, बताइए। 26 में सही आंसर चयन करना है। प्रसाद जी के करुणालय का नाट्य रूप क्या है? तो आप सभी का सही आंसर है गीति नाट्य माना जाता है। विकल्प नंबर आप सभी का डी सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। छायावादी कविता के समर्थ तथा सशक्त हस्ताक्षर और बहुमुखी साहित्य प्रतिभा के धनी जय जयशंकर प्रसाद कविता के अतिरिक्त इन्होंने चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, जन्मेजय का नागयज्ञ, करुणालय जैसे अनेक नाटकों की इन्होंने रचना की है। प्रसाद जी द्वारा लिखित करुणालय हिंदी का प्रथम गीति नाट्य माना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर 27 दिया गया है, महाभारत की कथा पर आधारित नाटक कौन सा है? अंधा युग है, अंधी गली है, कोणार्क है, आदि अधूरे है। 327 में आप सभी को चयन करना है, बताइए महाभारत की कथा पर आधारित नाटक कौन सा माना जाता है? 27 में चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है धर्म में अंधा युग आपका सही आंसर है। अंधा युग धर्म के बिना धर्मवीर भारती की रचना है। ये गीति नाट्य 1955 में प्रकाशित हुए। इसका कथानक जो है महाभारत युद्ध के 18वें दिन की संध्या से लेकर प्रभास तीर्थ में कृष्ण की मृत्यु तक के कलाखंड पर आधारित है ये। और अंधा युग में 5 अंक हैं, कौरव नगरी, पशु का उदय, अश्वत्थामा का अर्ध सत्य, गांधारी का श्राप और किर्मिक आत्महत्या। ये एक किर्मिक आत्महत्या।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन यहाँ पर अट्ठाईसवां क्वेश्चन पूछा है, मोहन राकेश का कौन सा, कौन सा नाटक मोहन राकेश कृत नहीं है? नहीं बताना है, बताइएगा। लहरों की राजहंस, आधे अधूरे, रक्त कमल या फिर आषाढ़ का एक दिन। अट्ठाईसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। ये क्वेश्चन अपन ने कई बार पढ़े, इनकी नाटक पढ़े हैं मोहन राकेश जी के, जिसमें यहाँ पर लहरों की राजहंस है, आधे अधूरा है, आसे आषाढ़ का एक दिन भी है, लेकिन रक्त कमल नहीं माना जाता है। लक्ष्मी नारायण लाल जी का नाटक माना जाता है रक्त कमल। बिल्कुल सही, रक्त कैसा होता है? लाल, तो लक्ष्मी नारायण लाल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर देख कौन सा है? उनतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कौन सी कृति भारतेंदु हरिश्चंद्र की नहीं है? बताइए। <coughs> नहीं पूछा गया है। भारत हरण, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती। क्वेश्चन आपका यहाँ पर तीन सौ उनतीस यहाँ पर दिया गया है और तीन सौ उनतीस में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? चयन करिए कौन सी कृति भारतेंदु हरिश्चंद्र की नहीं है। उनतीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर एक सही आंसर है भारत हरण। भारत हरण देवकी नंदन, देवकी नंदन त्रिपाठी द्वारा लिखित एक नाट्य कृति मानी जाती है, बिल्कुल सही आंसर है। जबकि अंधेर नगरी, भारत दुर्दशा, वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती ये नाट्य रचनाएं मानी जाती हैं भारतेंदु जी की। भारतेंदु जी ने कुल मिलाकर सत्रह नाटकों की रचना की है, जिसमें कुछ अनुदित हैं तो कुछ मौलिक नाटक भी हैं। प्रभु सत्ता संपन्न शासक वर्ग एवं गरीब शिल्पी के मध्य संघर्ष कथा को किस नाटक की विषय वस्तु बनाया गया है? तीस में बताना है, बताइए। विशाल जी क्या होगा सही आंसर? रमा जी, बहुत सारे लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया, वीडियो को जल्दी से एक बार लाइक अवश्य कर लेंगे। और क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर तीस में सही आंसर आ रहा है, विकल्प नंबर एक सही आंसर है कोणार्क। कोणार्क आपका सही आंसर है जगदीश चंद्र माथुर। देखिए प्रभु सत्ता संपन्न शासक वर्ग एवं गरीब शिल्पी के मध्य संघर्ष कथा को कोणार्क नाटक की विषय वस्तु बनाया गया है। इस नाटक का प्रमुख पात्र विशु है। कोणार्क नाटक के रचयिता जगदीश चंद्र माथुर माने जाते हैं। सती चंद्रावली और अमर सिंह राठौर नाटकों की रचना किसने की है? क्वेश्चन नंबर तीन सौ इकतीस में आप सभी को चयन करना है, बताइएगा। राधाचरण गोस्वामी, बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र। तीन सौ इकतीस में आपको बताना है मंजू जी, जानवी जी, क्या होगा सही आंसर?
सती चंद्रावली और अमर सिंह राठौर नामक नाटकों की रचना किसने की है? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर क्या आ रहा है सही आंसर, एक सही आंसर है राधाचरण गोस्वामी। राधाचरण गोस्वामी आप सभी का सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। राधाचरण गोस्वामी ये भारतेंदु जी ने भी महत्वपूर्ण प्रसिद्ध नाटक लिखे हैं। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया है। बत्तीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है। इस कथन का संबंध बताना है चंद्रगुप्त कॉर्नेलिया, ध्रुव स्वामी कोमा, चंद्रगुप्त अलका या स्कंदगुप्त बसंत सेना। बताइएगा, चयन करिएगा सभी लोग। यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है, इस कथन का संबंध बताना है। बताइएगा क्या होगा सही आंसर। इस कथन का संबंध है विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर, चंद्रगुप्त कॉर्नेलिया आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। कवि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक चंद्रगुप्त से ये कथन लिया गया है। कामायनी ने सुवासिनी से कहा, यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आप सभी से तैतीस पूछा, मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा है? मादा कैक्टस 333 में चयन करना है, रांगी राघव, लक्ष्मी नारायण लाल या फिर हरिकृष्ण प्रेमी जयशंकर प्रसाद। बहुत बढ़िया महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। मादा कैक्टस नाटक विधा की रचना है, किन्होंने लिखा है? तैतीसवां क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। ये लिखा है किन्होंने, आप सभी का सही आंसर है बी वाला विकल्प, लक्ष्मी नारायण लाल जी ने। लक्ष्मी नारायण लाल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है। इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नाटक लिखे हैं। इनमें से आपके लिए बताने कि निम्नलिखित नाटककारों में ऐतिहासिक नाटककार कौन है? ऐतिहासिक नाटककार कौन है? लक्ष्मी नारायण लाल हैं, धर्मवीर भारती हैं या फिर उपेंद्रनाथ अश्क हैं या रामकुमार वर्मा हैं। चौंतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ऐतिहासिक नाटककार के रूप में बताने कौन जाने जाते हैं और आप सभी का सही आंसर क्या होगा बताइए। विकल्प नंबर डी सही आंसर है, रामकुमार वर्मा। डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। रामकुमार वर्मा ऐतिहासिक नाटककार के रूप में जाने जाते हैं और एकांकी के प्रवर्तक भी माने जाते हैं। उपेंद्रनाथ अश्क समस्या नाटकों के नाटककार हैं तथा एकांकी में सामाजिक व्यंग्यकार हैं। लक्ष्मी नारायण लाल सामाजिक, ऐतिहासिक, मनोवैज्ञानिक नाटककार माने जाते हैं और धर्मवीर भारती गीति नाट्य परंपरा के नाटककार माने जाते हैं। कौन सा नाटक भारतेंदु जी का नहीं है?
भारत दुर्दशा, नील देवी, प्रेम योगिनी या फिर रणधीर प्रेम मोहिनी। क्वेश्चन नंबर 335 में आप सभी को चयन करना है। 335 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? कौन सा नाटक भारतेंदु जी का नहीं है, नहीं बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 35 में आप सभी का आनंद जी, कंचन जी सही आंसर आ रहा है रणधीर प्रेम मोहिनी। रणधीर प्रेम मोहिनी आपका डी वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है डी, जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर होगा। मुद्रा राक्षस नाटक का नायक कौन है? क्वेश्चन नंबर 36 में बताना सिद्धार्थ है, सिद्धार्थक हैं, समीक्षार्थक हैं, चाणक्य, चंद्रगुप्त कौन है बताइए। चयन करिएगा सभी लोग, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर 36 में आप सभी का सही आंसर है अमित जी कि मुद्रा राक्षस नाटक का नायक कौन है, नायक पूछा गया है, चाणक्य आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है, यह संस्कृत के कवि विशाख दत्त द्वारा रचित 7 अंकों का नाटक माना जाता है, यह वीर रस प्रधान नाटक है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 37, निम्न में से आपके लिए बताना है निम्नलिखित में से कौन कार्यावस्था के अंतर्गत नहीं है? प्रयत्न, प्रत्याशा, फलागम या फिर उत्पाद्य। क्वेश्चन नंबर 37 में सही आंसर चयन करना है। 337वां क्वेश्चन है, कौन कार्यावस्था के अंतर्गत नहीं है? तो आप सभी का यहाँ पर 337 में सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी सही आंसर उत्पाद्य आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। उत्पाद्य आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। फल प्राप्ति के लिए किए जाने वाला व्यापार कार्य है, यह नाटक में प्रारंभ से लेकर अंत तक विस्तृत रहता है। इस विस्तार के 5 भाग किए गए हैं जिन्हें कार्यावस्था कहते हैं। ये 5 होते हैं: आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, न्यायताप्ति और फलागम। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, इनमें से कौन सी भारतेंदु की रचना नहीं है? वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, पद्मावती, विशेष विस्मोसदम या बादशाह दर्पण। 338 में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइए। भारतेंदु जी की रचना नहीं है, नहीं बताना है। 38 में आप सभी को चयन करना है। 4 विकल्प आपके दिए गए हैं और आप सभी का सही आंसर है पद्मावती। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है पद्मावती, जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। बालकृष्ण भट्ट का नाटक एक पद्मावती। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, बाबू तोताराम ने जोसेफ एडिसन के नाटक कैटो का अनुवाद किस नाम से किया है? बाबू तोताराम ने। पंकज जी बताइएगा क्या होगा सही आंसर? रहस्य कथा के नाम से, कृतांत नाम से, गुप्तचर के नाम से, एज you like at, बताइए।
तो बाबू तोताराम ने जोसेफ एडिसन के नाटक कैटो का अनुवाद किस नाम से किया है? तो सही आंसर है कृतांत। कृतांत आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं? राधा कृष्ण दास हैं, किशोरी लाल गोस्वामी हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पर 40 दिया गया है, पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक कौन माने जाते हैं ये दिया गया है। तो आप सभी का सही आंसर है 40 में भारतेंदु हरिश्चंद्र। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित अनुदित नाटक रत्नावली है, विद्या सुंदर है, पाखंड विडंबन है, धनंजय विजय है, मुद्रा राक्षस है, सत्य हरिश्चंद्र है, कर्पूर मंजरी है और भारत जननी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, इनमें से कौन सा भारतेंदु जी का अनुदित नाटक है बताइए। तो आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? तो अनुदित नाटक अभी पढ़े हैं अपन ने, यहाँ पर विद्या सुंदर पढ़ा था अपन ने, देखिए विद्या सुंदर, तो ये अनुदित नाटक माना जाता है किनका? भारतेंदु जी का। डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। जबकि भारत दुर्दशा, नीलदेवी, अंधेर नगरी, वैदिक हिंसा, हिंसा न भवति, विशेष विस्मौषधम, प्रेम जोगिनी, चंद्रावली, सती प्रताप, ये भी इन्हीं की रचना जो है माने जाते हैं किनके? भारतेंदु जी के नाटक। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भारत में सबसे पहले पश्चिमी रंगमंच की स्थापना खालिस्तान में हुई थी। बयालीसवां क्वेश्चन है, मुंबई में, उज्जैन में, बंगाल में, कर्नाटक में। बयालीस में सही आंसर सभी लोग चयन करेंगे, क्या होगा सही आंसर? भारत में सबसे पहले पूछा गया है पश्चिमी रंगमंच की स्थापना खालिस्तान में हुई थी, तो आप सभी का सही आंसर है ये स्थापना हुई थी कहाँ पर? बंगाल में। बंगाल में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी वाला जो है वह आपका सही आंसर है। भारत में सबसे पहले पश्चिमी रंगमंच की स्थापना बंगाल में हुई थी। अंग्रेजों द्वारा प्रथम रंगशाला प्ले हाउस नाम से सन सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में स्थापित किया गया था। कब किया गया था? सत्रह सौ छिहत्तर में अंग्रेजों द्वारा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, तैतालीसवां क्वेश्चन है, काशी में नेशनल थिएटर की स्थापना के प्रेरक रहे हैं, कौन रहे हैं बताइए। काशी में नेशनल थिएटर के प्रेरक कौन रहे हैं ये बताना है। तो डॉक्टर जगमोहन हैं, प्रताप नारायण मिश्र हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं।
तैतालीसवां क्वेश्चन है और तैतालीस में आप सभी का सही आंसर है भारतेंदु हरिश्चंद्र। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। काशी में नेशनल थिएटर की स्थापना के प्रेरक भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र जी रही हैं। श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक बताना है, मयंक मंजरी है या फिर बकरी है, सच्चा धर्म है, माधवी है, कौन सा है? चवालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तीन सौ चवालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक कौन सा माना जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, कौन सा है? मयंक मंजरी। मयंक मंजरी आपका विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। मयंक मंजरी जो है श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक माना जाता है किशोरीलाल गोस्वामी जी का। चौपट चपेट भी इन्हीं का नाटक माना जाता है किशोरीलाल गोस्वामी जी का। शेक्सपियर के सभी नाटकों का हिंदी अनुवाद किसने किया है? मोहन राकेश ने, लाला सीताराम ने, विद्यानिवास ने या फिर जग जगनिक ने? मुकनत जी, मोटिवेशनल जी, सभी लोग बताइएगा। लवली जी, तनु जी, क्या होगा सही आंसर? दिव्यांशु जी, शेक्सपियर के सभी नाटकों का हिंदी अनुवाद किसने किया है? हिंदी अनुवाद किया है किन्होंने? तो पैंतालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। उमेश जी आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी लाला सीताराम। लाला सीताराम आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। शेक्सपियर के सभी नाटकों का हिंदी अनुवाद लाला सीताराम ने किया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छियालीस दिया गया है, संभवामी युगे युगे नाटक की रचयिता कौन है? जे जे हरिजीत ने है, मनमोहन ठाकुर हैं, विष्णु प्रभाकर हैं, परिणता हैं। तो 446 में आप सभी के लिए चयन करना है, बताइए। संभवामी युगे युगे नाटक के रचयिता बताना है कौन माने जाते हैं? राजीव जी, राजीव जी और आप सभी का यहाँ पर अंश जी सही आंसर होगा। संभवामी युगे युगे नाटक की रचयिता जे जे हरिजीत माने जाते हैं। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। इनकी अन्य रचनाएं हैं रंगायन और महाराज नंद कुमार और सम्राट स्कंदगुप्त, विद्रोहिणी, विद्रोही बैतरणी के पार आदि इन्हीं की रचनाएं मानी जाती हैं। जयशंकर प्रसाद के नाटकों का सही क्रम बताना है, कौन सा क्रम यहाँ पर सैंतालीस में सही आंसर होगा। एक बार लाइक कर लीजिएगा, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है जल्दी से कर दीजिएगा वीडियो को लाइक और शेयर। प्रसाद जी के नाटकों का सही अनुक्रम बताना है, तो प्रसाद जी के नाटक कई बार अपन ने पढ़े हैं, तो सही अनुक्रम में तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा बी वाला विकल्प, वैशाख, अजातशत्रु, कामना और स्कंदगुप्त। बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। वैशाख 1921, अजातशत्रु 1922, कामना 1927 और स्कंदगुप्त 1928। खालिस्तान चंद्रगुप्त नाटक की नायिका है अलका है, कल्याणी है, मालविका है, कॉर्नेलिया है, कौन है?
बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 48 यहाँ पर दिया गया है और 48 में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। चंद्रगुप्त नाटक की नायिका बताना है कौन मानी जाती है। यहाँ पर रमेश जी चयन करिएगा। क्वेश्चन नंबर 48 है और आप सभी का सही आंसर होगा कॉर्नेलिया। विकल्प नंबर डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कॉर्नेलिया आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। कॉर्नेलिया चंद्रगुप्त नाटक की नायिका है और चंद्रगुप्त नाटक जो है प्रसाद जी का माना जाता है। और चंद्रगुप्त नाटक के अन्य स्त्री पात्रों में कल्याणी है, एलिस हैं, मालविका हैं, अलका हैं, सुवासिनी आदि इसके जो है अन्य पात्र स्त्री पात्र हैं। यहाँ पर आपके लिए चयन करना है कौन सा जो है सम्मिलित नहीं है, इनमें से आपको चयन करना है। चतुरसेन शास्त्री उत्सर्ग और चंद्रगुप्त विद्यालंकार, अशोक, हरिकृष्ण प्रेमी प्रतिशोध या फिर सिद्ध, सिद्धलिंग पट्टन शेट्टी विशाखा। तो आप सभी का क्या होगा सही आंसर? तो विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर 49 में चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का डी सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया सम्मिलित नहीं है, सिद्धलिंग पट्टन शेट्टी विशाखा आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कल्पांतर खालिस्तान है। ये आपका चैलेंज प्रश्न है आपका आज का, बताइएगा कल्पांतर क्या है। काव्य नाटक है या फिर गीति नाट्य, महाकाव्य, खंडकाव्य, ये आपको कमेंट में लिखना होगा। इसका सही आंसर क्या होगा। चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन 350 है। hindi sahitya में टॉप 3000 प्रश्न की पीडीएफ जिनके लिए भी चाहिए हो भाई संपर्क कर ले। मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में पीडीएफ मिल जाएगी। नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क कर लें। 215 कवियों का संपूर्ण जीवन परिचय जिनके लिए भी चाहिए हो ये पीडीएफ, कवियों लेखकों का संपूर्ण जीवन परिचय मिलेगा इसमें। ये दो सौ निन्यानवे रुपये की पीडीएफ है। दोनों पीडीएफ पाँच सौ रुपये की, अगर दोनों साथ में लेते हैं आप तो चार सौ रुपये में आपके लिए पीडीएफ मिल जाएंगी। नंबर पर आप संपर्क कर लें, फ़ोन पर या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं आप। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग इसी तरह से जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक शेयर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह की क्लासें हम निरंतर रोज आपके लिए क्लासें लाते हैं। प्रमोद जी, लवली जी, पंकज जी, प्रीति जी, राजीव जी, वंदना जी, अपर्णा जी, कंचन जी, नीतू जी, रीता जी, हर्षिता जी, रीमा जी और प्रीति जी, अंश जी, साधना जी, रक्षिता जी, मोटिवेशनल जी, मुकनत जी, नीलम जी और जूही जी, कुमार प्रमोद जी, मंजू जी, रमेश जी, प्रीति जी, कल्पना जी और एम एस वर्मा जी, मेधा संगीता जी, रीमा जी, राजीव जी, दीपक जी, मंजू जी, मंजू मैनपुरी जी और कंचन जी, संध्या कुमारी जी, आनंद जी, राहुल जी, राखी जी, जानवी जी, वंदना जी, कुमुद जी, तनु जी, नीता जी और राहुल जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह के क्वेश्चन आंसर आपके लिए लेकर आते रहते हैं हम। हाँ मोनिका राठौर जी, तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रीति जी, रमेश जी, आरती वर्मा जी, मिलते हैं अगली क्लास में। सभी के लिए लाइक शेयर अवश्य कर लेना है इस क्लास को। जय हिंद।